नमस्कार दोस्तों स्वागत है आज आपका हमारे इस नहीं वीडियो में जिसमें मैं आपको बताने जाओंगी एक ग्रहनी के बारे में पत्नी के बारे में और पत्नी को लक्षमी का दर्जा भी दिया गया है दोस्तों कहते हैं कि जिस घर में पतिवर्ता नारी का वास होता है वो घर स्वर्ग समान हो जाता है उस घर में लक्षमी वस्ती है और वैसे भी पत्नी को घर की लक्षमी का दर्जा दिया गया है और जिस घर में लक्षमी का वास होता है उस घर में हमेशा सुमती रहती है सदगुद्धी रहती है और सब अपने विवेक से काम करते हैं और साथ से अतिसाथ धन वर्षा भी बनी रहती है कि दोस्तों आज मैं ऐसे ही आपके लेक्वीडियो लेकि यह कि इbaar सी को अपने पती के पाऊं क्यूं दबाने चाहिए कि इसके पीछे ग्रहों का बहुत बड़ा कारन चुपा उप दोस्तों पुरुष के जो घुटने होते हैं पुरुष के घुटने से लेकर पिंडली तक का जो भाग होता है वो शनी का होता है तथा इस्तरी की कलाई से लेकर उंगली तक का भाग शुक्र होता है जब भी शनी पर शुक्र का प्रभाव करता है तो धन प्राप्ति का योग तो इसलिए हमेशा इस्तरी को अपने पती के पैर दबाने चाहिए तो फ्रेंड्स आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हूं तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको किसी और चीज से आपको वीडियो चाहिए कि क्या करना चाहिए आपको अपने घर के कलहा कलेश को मिटाने के लिए कोई भी प्रॉब्लम्स आपको हैं तो आप कमेंट्स में लिख सकती हैं तो हम कोशिश करेंगे आपके प्रॉब्लम्स को दूर करने की हमारे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए धन्यवाद